यानी मुनि कुमार, तुम्हारी बातें मुझे विचित्र से लगी। MAADHVI अब कहने लगती है कि गालव, तुम मुझे कहाँ लेकर आए हो? चक्रवर्ती राजा को जन्म देने के हैं, इसको कहता है। MAADHVI को लेकर गालव जाने के लिए तैयार होते हैं। तब हरिश्च कहते हैं कि मेरे पास ही नहीं। प्रणाम, मैं रिहाना यस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, IV SEM के जितने भी B.B.A के विद्यार्थी हैं, आपका जो इस Semester MAADHVI नाटक जो है आपके लिए, आगे उस नाटक में क्या होगा मैं अभी आपको जानकारी दूंगी। MAADHVI को जब गालव क्या है ययाति के आश्रम से, यानी ययाति ने जब दान किया था, दान में MAADHVI को दे दिया था अपनी पुत्री को, तो ये दोनों क्या है जंगलों में, यानी जंगलों से होते हुए अश्वमेधी घोड़ों की खोज में निकलते हैं। इसी बीच इन दोनों में प्रेम हो जाता है। फिर वो क्या है, गालव अपने वचन से विमुक्त होने की आशंका आ जाती है, तो आकाशवाणी होती है। फिर गालव अपने वचन पर फिर से अड़ जाता है। यहाँ से क्या है, MAADHVI और गालव दोनों जंगलों के रास्ते से गुजरते हुए उत्तराखंड आते हैं। उत्तराखंड अयोध्या नगरी के नरेश हरिश्च, हरिश्च के दरबार में उपस्थित होते हैं। महाराज ऊंचे सिंहासन पर विराजमान है। पास में मंत्री, दरबारी आदि एक और थके हारे धूल दुसारित MAADHVI और गालव। हरिश्च, हमने तुम्हारी अभ्यर्थना सुनी मुनिकुमार, पर यह हमें बड़ी विचित्र सी लगी। हम यह मान लेते हैं कि तुम ऋषि विश्वामित्र के विद्यार्थी रहे, पर क्या तुम्हारे गुरु अश्वमेधी घोड़े लेकर घोड़ों का व्यापार करेंगे? क्या वे स्वयं अश्वमेध यज्ञ रचाना चाहते हैं? बड़ी विचित्र सी अभ्यर्थना है तुम्हारी। हम ये भी मान लेते हैं कि यह युवती महाराज ययाति की ही कन्या है। यूं देखने में इसे राजकन्या कौन कहेगा? जब हरिश्च के दरबार में आते MAADHVI और गालव, ये दोनों क्या है, जंगलों से होते हुए आने की वजह से धूल में लिपटे हुए हैं। दरबार में मंत्री सभी हैं और एक और गालव और MAADHVI खड़े हैं। तब मुनि कुमार की बातें सुनकर, यानी गालव क्या है, सारी बातें हरिश्च को बताता है। और तभी हरिश्च कहते हैं कि यानी मुनि कुमार, तुम्हारी बातें मुझे विचित्र से लगी, क्योंकि गुरु विश्वामित्र क्या घोड़ों को लेकर वो व्यापार करना चाहते हैं घोड़ों का? इस तरह से प्रश्न पूछते हैं और कहते हैं कि हाँ, मैं मान लेता हूं कि ये कन्या जो है वो ययाति की पुत्री है, लेकिन देखने में वो ययाति की पुत्री की तरह नजर नहीं आती, क्योंकि ये आश्रमवासी बन गई थी। साथ ही साथ वनों में विचरते हुए धूल से लिपटी हुई गंदे से उसके वस्त्र हो गए थे। वेशभूषा से तो कोई भिल्लनी जान पड़ती है, पर हम यह कैसे मान ले कि यह ऐसे पुत्र को जन्म देगी जो चक्रवर्ती राजा बनेगा। केवल तुम्हारे कह देने पर ही हम कैसे तुम्हें अश्वमेधी घोड़े सौंप दे और इस युवती को अपने रानीवास में ले ले। क्या है कि मुनि कुमार जब कहता है कि ये जो MAADHVI है इसके गर्भ से जन्म लेने वाला पुत्र चक्रवर्ती राजा बनेगा, तो हरिश्च जो अयोध्या के नरेश थे वो कहते हैं कि तुम जो कह रहे हो तुम्हारी बात से हम कैसे मान ले कि ये चक्रवर्ती राजाओं को जन्म देगी। फिर वो बताएंगी केवल, यानी वो बता रहे हैं कि कैसे मैं तुम पर भरोसा करके अश्वमेधी घोड़े तुम्हें सौंप दूं। इस तरह से हरिश्च क्या है गालव से कहते हैं। आगे देखिए, MAADHVI तनिक संकोचाती है, अब राजकुमारियों जैसा दर्प तुम्हें नहीं सुहाता। दान में दी हुई युवती में अक्कड़ किस बात की? यह तुम एक अभ्यर्थिनी बनकर आई हो, इधर सामने आओ। यानी जब हरिश्च MAADHVI को देखने लगते हैं तो वो कुछ शर्मा जाती है। तो हरिश्च कहते हैं कि तुम्हें महारानियों की तरह, यानी राजकन्याओं की जो लज्जा होती है सब तुम्हें सुहाता नहीं, अब किस बात का है? फिर हरिश्च क्या है MAADHVI की ओर देखते हैं और उसके सौंदर्य पर आकर्षित हो जाते हैं। आगे वो कहते हैं कि हम महाराज ययाति का बड़ा आदर करते हैं और तुम पर भी विश्वास करते हैं और तुम पर भी विश्वास करते हैं, पर सौदे इस तरह से तो नहीं पटाए जाते कि मात्र तुम्हारे कहने पर हम युवती को रानीवास में रख ले और तुम्हें अश्वमेधी घोड़े गिन कर दे दे। यहाँ पर फिर से हरिश्चंद्र कहता है कि हम मान लेते हैं कि ये जो MAADHVI है ये ययाति की पुत्री है और सिर्फ तुम्हारे कहने से क्या है हम ये नहीं मान लेंगे कि, यानी हम मान लेते हैं कि इसके गर्भ से यानी जन्म लेने वाला बच्चा चक्रवर्ती राजा बनेगा। फिर वो कहते हैं कि एकमात्र से कैसे हम इस पर भरोसा करें, तुम्हारे कहने से क्या ये चक्रवर्ती राजाओं को जन्म दे देगी? इस तरह से वो आशंका क्या है यहाँ पर करते हैं। इस तरह से यहाँ वो आशंका करते हैं और कहते हैं कि कैसे हम तुम्हारे बातों पर भरोसा करके अश्वमेधी घोड़े गिन कर दे दे। इस तरह से हरिश्चंद्र कहते हैं। फिर आगे गालव कोई उत्तर नहीं सूझता। कुछ रुककर महाराज आप स्वयं इसके लक्षणों की जांच करवा लें। जब नरेश, अयोध्या नरेश आशंका, यानी कैसे मैं मान लूं कि इसके गर्भ से उत्पन्न होने वाला पुत्र क्या है चक्रवर्ती राजा बनेगा, जब इस तरह की आशंका उनके मन में होती है तो गालव कहते हैं कि आप चाहे तो इस यानी MAADHVI के अंगों की जांच करवा सकते हैं। गालव को इस तरह से कोई बात सूझती नहीं, वो कहते हैं कि इनके अंगों की जांच करवा लीजिए। जब कहते हैं तो फिर क्या है महाराज अयोध्या नरेश राज ज्योतिष को बुलाने का आदेश देते हैं। कुछ देर के बाद राज ज्योतिष वहां पर उपस्थित होता है। राज ज्योतिष, महाराज की जय हो। हरिश्चंद्र आ गए, हम इस युवती के लक्षण जानना चाहते हैं, अच्छी तरह से जांच करके हमें बताइए, कुछ भी छिपाइएगा नहीं और बड़ा चढ़ाकर भी नहीं बताइएगा। जो आज्ञा महाराज MAADHVI से इधर आओ युवती। देखिए यहाँ पर जब राज ज्योतिष्य आता है तो अयोध्या नरेश कहते हैं कि इस युवती के अंगों की जांच कीजिए।
और जो सही लक्षण बताते हैं उसी बात को कहिए, बड़ा चढ़ाकर नहीं कहिएगा। इस तरह से राजज्योतिष से हरिश्च कहते हैं। तब यहाँ पर राजज्योतिष्य जो है MAADHVI को इधर आने के लिए कहते हैं ताकि उसके अंगों की जांच कर सके। MAADHVI एक ऊंचे स्थान पर खड़ी हो जाती है। राजज्योतिष्य अब उसके शरीर के अंगों की जांच करने लगते हैं। तो यहाँ पर क्या है, हर एक अंग का निरीक्षण करके राजज्योतिष्य उसके लक्षणों की पहचान करने लगते हैं। तो MAADHVI यानी एक राजकन्या होने के बावजूद भी उसे ये अपमान सहना पड़ता है। ये एक युवती के, ये एक महिला के लिए क्या है, उसके अंगों की जांच जो है उसकी बेइज्जती से कम नहीं है। तो यहाँ पर उसके अंगों की जांच की जाती है। देखिए यहाँ पर नारी की सहन शक्ति कि उसके साथ इस तरह से दुर्व्यवहार होने के बावजूद भी विवशता में वो क्या है, अपने अंगों की जांच करवाती है। यहाँ पर मंच पर एक और एक छोटी सी पीठिका पर उसे पीठिका पर खड़ा कर देता है। MAADHVI हत प्रवाह सी गालव की ओर देखती है और पीठिका पर खड़ी हो जाती है। यह दृश्य प्रकाश वृत्ता में भी दिखाया जा सकता है। राजज्योतिष पीठिका के इर्द गिर्द घूमता हुआ MAADHVI को ऊपर से नीचे तक देखता है, फिर एक एक अंग का निरीक्षण करने लगता है। उसे अपना हाथ आगे की ओर बढ़ाने को कहता है। हाथ की उंगलियां, पैरों की उंगलियां देखता है, मुंह खोलने को कहता है। यहाँ पर जो राजज्योतिष्य है MAADHVI को एक ऊंचे स्थान पर खड़ा करके उसके इर्द गिर्द घूमने लगते हैं। फिर उसके हर एक अंग को ताकते हुए अपना यानी MAADHVI का हाथ आगे बढ़ाने के लिए कहते हैं। उसकी उंगलियां, पैरों की उंगलियां, सारे उनके यानी शरीर के अंगों को क्या है राजज्योतिष देखने लगते हैं। राजज्योतिष आगे आता है। राजज्योतिष से कहिए क्या पता चला। यहाँ पर MAADHVI के अंगों की जांच करने के बाद यानी उसके उंगलियां, उसके हाथों की उंगलियां और उसे मुंह खोलने के लिए कहते हैं। फिर क्या है, उसके शरीर के प्रत्येक अंग को देखने के बाद क्या है, यहाँ पर जो राजा हरिश्चंद्र राज ज्योतिष जब निरीक्षण करके आते हैं तो पूछते हैं कि कहिए कि क्या पता चला, क्या पता चला बताइए। तो राज ज्योतिष युवती राजकन्या है महाराज, हमें प्रसन्नता हुई, तुमने कैसे जाना।
देखिए युवती क्या है, ये एक राजकन्या है, इसको राज ज्योतिष बताते हैं। तो हरिश्च कहते हैं कि ये सुनकर मुझे बहुत ही खुशी हुई, प्रसन्नता हुई। फिर राज ज्योतिष महाराज सभी लक्षण बता रहे हैं, ऐसे नाकशिका बड़े विरल होते हैं। यहाँ पर राज ज्योतिष कहता है कि ऐसे जो, जो लक्षण हैं बहुत ही विरल होते हैं। ये राजकन्या ही नहीं बल्कि ये एक चक्रवर्ती राजाओं को भी जन्म देने वाली, जन्म देने वाली एक कन्या है। इसके सारे लक्षण यही बताते हैं। इस तरह से राज ज्योतिष क्या है, हरिश्च यानी अयोध्या नरेश से कहते हैं। तो हरिश्च, क्या सच तुमने कौन से ऐसे लक्षण देखे हैं? राज ज्योतिष महाराज क्या एक एक लक्षण गिनकर बताएं? हाँ हाँ बताइए। देखिए यहाँ पर राज ज्योतिष बताते हैं कि इन्हें चक्रवर्ती राजाओं को जन्म देगी, लेकिन फिर भी हरिश्च कहते हैं कि उसके हर एक लक्षण क्या बताते हैं, हाँ बताइए, इस तरह से कहते हैं। तो राज सिंहासन पर से उठ खड़ा होता है। राज ज्योतिष छड़ी से क्या है, MAADHVI के अंगों को दिखाते हुए अयोध्या नरेश से कहते हैं कि जिसकी पीठ क्या है सीधी हो, जिसके कपाल और जो उसके आईब्रो, आईब्रोज जो है वो उभरे हो, यानी ऊपर की ओर हो, ये कन्या क्या है, ये सब लक्षण एक चक्रवर्ती राजा को जन्म देने के। और आगे वो कहते हैं कि जिसकी कमर पतली हो, केश, दांत, हाथ, पैर की उंगलियां कोमल हो, ये सारे लक्षण जो है वो राज यानी चक्रवर्ती राजा को जन्म देने वाले हैं। फिर वो कहते हैं कि हरिश्च कहो, कहते जाओ। हरिश्च कहते हैं कि और भी बताओ, इसके लक्षण क्या हो, संकेत करते हैं, इसे वो कहने लगते हैं हरिश्च। राज ज्योतिषी MAADHVI से मुंह से कुछ कहो युवती, यानी अब राज ज्योतिष उसका मुंह तो खुलवाकर देख चुके थे, अब उससे कुछ कहने के लिए कहते हैं, कुछ तो कहो, क्योंकि वो उसकी ध्वनि का लक्षण क्या कहता है इसके बारे में जानना चाहते थे। तो हरिश्च कुछ बोलो युवती, राज ज्योतिष तुम्हारे कंटक का निरीक्षण करना चाहते हैं। राज ज्योतिष कुछ कहो।
फिर MAADHVI क्या है, MAADHVI को कुछ बोलने के लिए हरिश्च और राजज्योतिष दोनों कहते हैं। तो MAADHVI, ये क्या हो रहा है गालव, तुम मुझे कहाँ ले आए हो, मेरे साथ किस जन्म का बैर चुकाने आए हो, मैंने कौन सा ऐसा पाप किया था जिसका यह फल मुझे मिल रहा है। MAADHVI अब कहने लगती है कि गालव तुम मुझे कहाँ लेकर आए हो, और फिर वो कहती है कि कहाँ लेकर आए हो मुझे, ये किस जन्म का मुझसे बदला ले रहे हो, ये मेरे साथ क्या हो रहा है। इस तरह से वो क्या है दुविधा में पड़ जाती है MAADHVI. फिर राजज्योतिष कंठ स्वर गंभीर है। महाराज, जिस युवती का कंठ स्वर गंभीर हो, नाभि गहरी हो, स्वभाव स्थिर और गंभीर हो। यहाँ पर फिर से उसके कंठ की आवाज को, उसकी आवाज को सुनकर कहते हैं कि जिसके कंठ जो है वो, जिसका कंठ जो गंभीर हो और नाभि गहरी। फिर वो आगे कहते हैं कि स्वभाव स्थिर और गंभीर हो। ये सारे लक्षण चक्रवर्ती राजा को जन्म देने के हैं। तो यहाँ पर MAADHVI से मुंह खोलो युवती, MAADHVI मुंह खोल देती है। राजज्योतिष मुंह के अंदर झांक कर देखता है, तालू, जीभ और होंठ लाल हो। यहाँ पर फिर से MAADHVI को मुंह खोलने के लिए कहा जाता है। MAADHVI मुंह खोलती है, जिसके कहे होंठ, जिसके होंठ और जीभ तालू लाल हो, ये भी क्या है लक्षण चक्रवर्ती राजा को जन्म देने के हैं, इसको कहता है। फिर MAADHVI से हथेलियां खोलो, अब हथेलियां फिर से उसके हाथ यानी खोलने के लिए कहता है। फिर MAADHVI की हथेलियां पलट कर देखता है, हथेली नेत्र के कुएं लाल हो। ज्योतिष ग्रंथों में कहा है कि इन सभी लक्षण से युक्त युवती चक्रवर्ती राजा को जन्म देने वाली होगी। यानी यहाँ पर ज्योतिष ग्रंथों में, ज्योतिष ग्रंथों में कहा है कि जो MAADHVI के लक्षण जांच कर राजज्योतिष बताए थे, ये सारे लक्षण होने पर यानी ज्योतिष ग्रंथों में, ज्योतिष ग्रंथों में लिखा है कि ये सारे लक्षण चक्रवर्ती राजा को जन्म देने वाली कन्या के ही होते हैं, इस तरह से कहते हैं। तो गालव के मन में तनाव कुछ ढीला पड़ने लगता है।
परंतु वो निश्चेष्टा खड़ा है। आसन ग्रहण करो देवी। यानी यहाँ पर गालव के मन में जो भार था अब थोड़ा सा कम होने लगता है। तो यहाँ पर हरिश्च राजा जो है अयोध्या नरेश, MAADHVI को बैठने के लिए, आसन ग्रहण करने के लिए कहते हैं। MAADHVI खड़ी रहती है, वो बैठती नहीं, खड़ी रहती है। मुग्ध नेत्रों से MAADHVI की ओर देखते हुए इसके लक्षणों को जान जाने के बाद तो हम इस युवती को कहीं नहीं जाने देंगे। सुनो युवक, हमारी अश्वशाला में 200 अश्वमेधी घोड़े हैं, हम तुम्हें 200 घोड़े देंगे, परंतु अभी नहीं, वे भी पुत्र लाभ होने पर। देखिए, जब MAADHVI के लक्षणों का पता चलता है तो गालव से वो कहता है कि हाँ, हम MAADHVI को अपनी रानीवास में रखने के लिए तैयार हैं। और फिर वो कहता है कि MAADHVI की ओर देखते हुए गालव को हरिश्च कहता है कि इस युवती के जो लक्षण जान जाने के बाद इसे हम कहीं नहीं जाने देंगे, लेकिन तुमने क्या है अयोध्या नरेश को, नरेश के पास आए हो अभ्यर्थी बनकर, इसीलिए इस कन्या को क्या है रानीवास में लेने के लिए हम तैयार हैं, लेकिन हमारे पास सिर्फ 200 अश्वमेधी घोड़े हैं। वो भी अगर तुम हाँ कहो और MAADHVI को यहाँ पर छोड़कर जाओ तो पुत्र लाभ के बाद मैं तुम्हें अश्वमेधी घोड़े 200 देने के लिए तैयार। यानी जब पुत्र हो जाएगा इसके बाद अश्वमेधी घोड़े, वो भी सिर्फ 200 घोड़े देने के लिए कहते हैं हरिश्च। तो यहाँ पर गालव, असंभव, केवल 200 घोड़े। हरिश्च, हम युवती को अपने रानीवास में रख लेंगे, पुत्र लाभ होने पर हम इसे अपनी पटरानी भी बना सकते हैं। जब इसके गर्भ से हमें पुत्र लाभ होगा, हम 200 अश्वमेधी घोड़े तुम्हें गिनकर दे देंगे। देखिए, गालव तैयार नहीं होता सिर्फ 200 घोड़ों में MAADHVI को वहां पर छोड़ने के लिए। फिर से हरिश्चंद्र कहते हैं कि मेरे पास 200 घोड़े हैं, अगर तुम चाहो तो MAADHVI को यहाँ पर छोड़कर जाओ, पुत्र लाभ के बाद हम 200 घोड़े गिनकर तुम्हें दे देंगे। गालव, 200 घोड़े, मुझे तो 800 अश्वमेधी घोड़े जुटाने हैं। हरिश्च, 200 घोड़े, इससे अधिक घोड़े हमारे पास नहीं है, यह असंभव है। महाराज, मैं श्लेष 600 घोड़ों का प्रबंध कैसे कर पाऊंगा?
हरिश्च, इस बारे में हम कुछ नहीं जानते। पुत्र लाभ के बाद MAADHVI हमारे रानीवास में ही बने रहेगी। हाँ, श्लेष घोड़े हम धीरे धीरे तुम्हें जुटाते जाएंगे। गालव, यह असंभव है। चलो MAADHVI, यहाँ आना ही भूल थी। 200 घोड़ों के बदले मैं तुम्हें नहीं दे सकता। देखिए, यहाँ पर गालव तैयार नहीं होता क्योंकि उसे सिर्फ हरिश्च के पास से, यानी अयोध्या नरेश के पास से सिर्फ 200 घोड़े मिल रहे थे। 200 घोड़ों में वो MAADHVI को छोड़ना नहीं चाहता था। लेकिन हरिश्च कहता है कि अगर तुम यहाँ पर छोड़कर जाओगे और इससे पुत्र लाभ होने के बाद हम इसे अपनी पटरानी भी बनाएंगे, धीरे धीरे और भी घोड़े तुम्हें जुटा कर देंगे। लेकिन गालव ये नहीं चाहता था और यहाँ पर वो MAADHVI से कहता है कि अब यहाँ से चलो, यहाँ पर आना ही भूल थी। हरिश्च, किस भुलावे में पड़े हो युवक? आर्यवत में किसी राजा के पास तुम्हें 800 घोड़े नहीं मिलेंगे। गालव, पर मुझे गुरु दक्षिणा के लिए 800 घोड़े जुटाने हैं। नहीं महाराज, मुझे यह स्वीकार नहीं है। देखिए, यहाँ पर MAADHVI को लेकर गालव जाने के लिए तैयार होते हैं। तब हरिश्च कहते हैं कि मेरे पास ही नहीं, समस्त आर्यवत में किसी के पास 800 अश्वमेधी घोड़े नहीं, किस भूल में पड़े। लेकिन गालव कहता है कि मुझे तो 800 घोड़े ही चाहिए, इससे कम नहीं। इस तरह से कहते हुए MAADHVI को ले जाने के लिए तैयार होते हैं। तब MAADHVI क्या है, आगे बढ़कर MAADHVI पीठिका पर से उतर आती है। गालव आगे बढ़कर क्या है MAADHVI? देखिए, जो MAADHVI ऊंचे स्थान पर खड़ी थी, अब वहां से उतरते हुए गालव के पास आती है। जब MAADHVI कहती है कि गालव, तो गालव कहता है कि क्या है MAADHVI? आगे MAADHVI, तुम इनसे कहो पुत्र लाभ के बाद ये मुझे मुक्त कर दे और तुम्हें 200 घोड़े दे दे। यहाँ पर गालव से MAADHVI कहती है। MAADHVI जो ऊंचे स्थान पर खड़ी हुई थी वो गालव के पास आती है और कहती है कि राजा हरिश्च से कह दो कि पुत्र लाभ के बाद वो मुझे छोड़ दे। इस तरह से गालव को कहने के लिए कहती है, पुत्र जब चक्रवर्ती राजा का जन्म हो जाएगा इसके बाद मुझे मुक्त कर दे, यानी MAADHVI को मुक्त कर दे। वो पटरानी बनकर राजा हरिश्च के यहाँ ही रहना नहीं चाहती थी। आगे गालव कहता है, पर श्लेष घोड़े MAADHVI, MAADHVI श्लेष घोड़े यहाँ से नहीं मिलेंगे, यानी उनके लिए कहीं और जाना होगा।
तुम विचार कर लो, यदि हमारा निर्णय स्वीकार हो तो युवती को हमारे रानीवास में दो। जाते हुए मंत्री से, अब आप इनका निर्णय जानकर हमें सूचित कर दे। अब चलिए हमारे साथ। यहाँ पर गालव और MAADHVI बातें करने लगते हैं। MAADHVI कहती है कि पुत्र लाभ के बाद मैं यहाँ से, यानी मुझे मुक्त करने के लिए राजा से कह दो, फिर हम इकट्ठा किसी और राजा के पास जो अश्वमेधी घोड़े हैं उसकी खोज में जाएंगे। यहीं यहाँ से वो घोड़े नहीं मिलेंगे, सिर्फ 200 ही घोड़े मिलेंगे यहाँ से। तो गालव क्या है, किसी और राजा के पास जाने की बात सुनकर वो क्या है, दुविधा में पड़ जाता है। तो यहाँ हरिश्च जो राजा है वो कहता है कि तुम दोनों आपस में बातें करके क्या सुझाव है मुझे बता देना। और मंत्री से कहते हैं कि इत्तला करो कि इनका क्या निर्णय होगा, अब यहाँ से हम चलेंगे। ऐसे बोलकर राजा चले जाते हैं। राजमंत्री, राज ज्योतिष आदि का प्रस्थान। मंच पर गालव और MAADHVI अकेले रह जाते हैं। MAADHVI, तुम स्थिति को समझो। गालव, पुत्र लाभ होने पर मैं मुक्त हो जाऊंगी, हम दोनों स्वतंत्र होंगे। यदि श्लेष घोड़ों के लिए भी अन्य राजाओं के रानीवास में रहना पड़ा तो अंत में मैं मुक्त हो जाऊंगी। यही ठीक है, तुम राजा का सुझाव मान जाओ। इस तरह किसी दिन हम दोनों मुक्त हो जाएंगे। तुम्हारी गुरु दक्षिणा भी पूरी हो जाएगी और हम जहां चाहे जा सकेंगे। मंत्री और राजज्योतिष भी वहां से चले जाते हैं। इसके बाद गालव से MAADHVI कहती है कि हाँ, राजा का सुझाव जो है उसे मान लो और मुझे यहाँ पर रानीवास में छोड़कर चले जाओ। पुत्र लाभ होने के बाद मैं मुक्त हो जाऊंगी और भी घोड़ों के लिए दूसरे राजाओं के पास जाएंगे जब तुम्हारी गुरु दक्षिणा पूरी हो जाएगी। यानी 800 घोड़े, अश्वमेधी घोड़े विश्वामित्र को पहुंच जाएंगे, तुम तुम्हारे वचन से मुक्त हो जाओगे और मैं भी स्वतंत्र हो जाऊंगी, फिर हम दोनों इकट्ठा रहेंगे। इस तरह से MAADHVI गालव से कहती है। गालव, MAADHVI तुम क्या कह रही हो, इसमें तो बरसों लग जाएंगे। इस तरह मैं कब ऋण मुक्त हो पाऊंगा और तुम्हें ना जाने किस किस राजा के रानीवास में रहना पड़ेगा। MAADHVI, तुम मेरी चिंता नहीं करो। गालव, और कोई विकल्प नहीं है, मुक्ति का एक यही रास्ता है, मुक्ति का भी और तुम्हारी प्रतिज्ञा पूर्ति का भी। पर MAADHVI, फिर गालव को समझाती है MAADHVI कि तुम्हारी प्रतिज्ञा पूरी होने का एक ही मात्र ये क्या है, जो इसने जो निर्णय लिया था वही सही है, एक मात्र ये रास्ता है तुम्हारी मुक्ति का भी। और कुछ बरसों के बाद, यानी जब वो 800 घोड़ों के लिए किसी और राजा के पास जाकर चक्रवर्ती राजाओं को जन्म देगी, इसके बाद एक ना एक दिन वो मुक्त भी हो जाएगी और क्या है, गालव की प्रतिज्ञा भी पूरी हो जाएगी। इस तरह से MAADHVI गालव को समझाती है। तो गालव, ये क्या कह रही हो MAADHVI, इस तरह से MAADHVI से पूछते हैं। चिंता नहीं करो गालव, क्या तुम भूल गए मुझे चिर कौमार्य का वर प्राप्त है। क्या MAADHVI? मुझे एक बार एक ब्रह्मचारी ने वर दिया है। कैसा वर? चिर कौमार्य का वर। मैं पुत्र जन्म के बाद अनुष्ठान करने पर फिर वैसी हो जा हो सकती हूँ, फिर से पहले जैसा यौवन ग्रहण कर लूंगी, मेरे शरीर में कोई अंतर नहीं आएगा। चिंता नहीं करो, यह समय शीघ्र ही बीत जाएगा। मुझे लगता है सचमुच एक दिन हम स्वतंत्र होंगे। MAADHVI जो इसके लिए वर प्राप्त था वो भी बताती है कि तुम चिंता मत करो, यही सुझाव ठीक है, मुझे रानीवास में छोड़कर चले जाओ और ये भी कहें कुछ सालों बाद मैं भी मुक्त हो जाऊंगी, हम दोनों फिर से इकट्ठा हो जाएंगे। फिर वो कहती है कि मुझे जो चिर कौमार्य का जो वर प्राप्त है, इससे मैं फिर से मेरे अंगों में कोई अंतर नहीं आएगा, फिर से मैं जो अनुष्ठान करके, यानी बच्चे को जन्म देने के बाद फिर से अनुष्ठान करके मैं फिर से यौवन में आ सकती हूँ, तुम चिंता मत करो। इस तरह से गालव को समझाती है। फिर मंत्री का प्रवेश होता है। मंत्री, आपने क्या निर्णय किया है? MAADHVI, हमें महाराज का प्रस्ताव स्वीकार है, तो देवी अंतःपुर में प्रवेश करो। फिर मंत्री वहां पर आते हैं और दोनों से क्या निर्णय किया इसके बारे में पूछते हैं। तो MAADHVI कहती है कि राजा का प्रस्ताव हमें स्वीकार है। तो क्या है, मंत्री थाली पीटते ही वहां पर बंधु फिर MAADHVI पर क्या है दुपट्टा यानी राज दुपट्टा डाला जाता है। फिर उस पर छोटा सा एक मुकुट पहनाते हुए ले जाने के लिए तैयार होते हैं।
तभी MAADHVI, ये कैसा नाटक खेला जाने लगा है गालव, मुझे लगता है मैं अंतःपुर में नहीं किसी कारावास में जा रही हूँ, पर ये समय कट जाएगा, मैं एक एक दिन गिनूंगी गालव, न जाने फिर हम कब मिलेंगे, तुम अपना ध्यान रखना गालव, मेरी चिंता नहीं करना, मुझे याद रखना गालव, भूल नहीं जाना। ठीक है, फिर जब उसे दो बांदियां वस्त्र पहनाकर, यानी सर पर से दुपट्टा डालकर राजवस्त्र पहनाकर छोटा सा मुकुट रखकर ले जाने के लिए तैयार होते हैं अंतःपुर में, तब गालव से MAADHVI कहते हैं कि ये कैसा खेल मेरे साथ खेला जा रहा है, मुझे ऐसे लग रहा है कि मैं कारावास में जा रही, ना कि मैं राज, राजमहल के अंदर प्रवेश कर रही हूँ। फिर कहती है कि हाँ, ये समय क्या है बीत जाएगा, मैं हर एक दिन गिनते हुए यहाँ पर काटूंगी। इस तरह से कहते हुए MAADHVI गालव की ओर देखती है और दो बांदियां क्या है MAADHVI को अंतःपुर में ले जाते हैं। यहां तक आपका जो पहले अंक का तीसरा दृश्य है अंत होता है। अगले सेशन में मैं आपको दूसरे अंक का जो पहला दृश्य है इसके बारे में जानकारी दूंगी। धन्यवाद।